बुडा पेस्ट में चैस ओलंपियार्ड चल रहा था जहां भारत की महिला और पुरुष टीम ने 97 साल का रिकार्ड तोड़ दिया 45 वे चैस ओलंपियार्ड में भारत ने वो कर दिखाया जो कभी नहीं हुआ भारत की महिला और पुरुस तोनों टीमों ने सतरंज में गुल्ड मैडल जीता और भारत के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी से मुलाकात कर रहे हैं ये छोटे-छोटे बच्चे देश के लिए कीरती मान बना कर आए हैं उस पर पूरे देश को ना सिर्फ गर्व है बलकि पूरा देश इन्हें सैल्यूट कर रहा है भारतिय पुरुस टीम में डी गुकेस, अरजुन एलिगेसी, विदिता गुजराती, पैंटला हरीकरश्न, आर प्रग्यानंद और स्रीनाथ नारायन शामिल रहे जबकि महिला सैक्सन में भारत ने आखरी मैच में अजर बेजान को हराया था और टीम में हरीका दुनावल्ली, वैशाली, रमेश बाबू, दिव्या देश मुक, वंतिका अगरवाल, तानिया सच्देब और अभी जीत उनते सामिल रही इससे पहले आपको बता दें कि भारत ने दौनों सैक्सन में गोल्ड जो जीता है इससे पहले 2014 में भी भारत ब्राउंज मैडल जीत चुका है भारती एपुरसों ने इस टूर्नामेंट में शानदार खेल दिखाया और आठ मुकाबले जीते इसके बाद डिफेंडिंग चेंपियन उजबेकिस्तान से ड्रा खेला इसके बाद 21 सितंबर को उसने टौप सीड वाली अमेरीकी टीम को मात देकर एक तरह से गुल्ड पका कर दिया था वहीं महिलाओं के लिए थोड़ा सा मुश्किल था लास्ट दौर में भी महिलाओं ने शानदार खेल दिखाया अब भारत के ये खिलाड़ी पी-म मोदी से उसी तरह से मिल रहे हैं जैसे किरकेट के हमारे चेंपियन मिले थे और वो बता रहे हैं देखिए ये युवा है सारे बचे सारे युवा हैं और किस तरह से कमाल किया है इनोंने पूरा देश इन पर गर्व कर रहा है प्रधानमंत्री नरेंडर बोदी उनसे मिल रहे हैं और ये एक देश का गर्व है कमाल है